हेलो दोस्तों, देखिए आज मैं आप लोगों के लिए एक और डिज़ाइन लेकर आ गई हूँ और हमारी डिज़ाइन कुछ इस तरीके से दिखती है। तो यहाँ पे मैंने आपको दिखाने के लिए एक छोटा सा पार्ट बना के रखा हुआ है। सिंपल वे में कहें तो ये केबल डिज़ाइन है और बहुत आसानी से बनने वाली। बस जब हम केबल डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा फंदों की केबल हम बनाते हैं तब थोड़ी दिक्कत होती है हमें। अगर कम फंदों में हम बनाते हैं तो बहुत आसानी से बनती हुई जाती है, लेकिन बस थोड़ा सा जब हम फंदे ट्विस्ट करते हैं और जब ज़्यादा फंदे हम लेकर केबल बनाते हैं तो वहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आती है। लेकिन उसका भी एक ये तरीका है कि ऐसे तो मैं आपको सिंपल नीडल से बताऊंगी, लेकिन आप केबल नीडल का भी यूज़ कर सकती हैं, तो उससे आसानी से आपके फंदे ट्विस्ट हो जाते हैं और कोई भी फंदे गिरते भी नहीं हैं और बहुत आसानी से हमारी केबल बनती हुई जाती है। तो देखिए ये मैंने छोटा सा पार्ट बनाया है कि एग्जैक्टली हमारी डिज़ाइन है कैसी। अब इस डिज़ाइन को हम कैसे बनाएंगे और कितने फंदे लेंगे, तो हम शुरू करते हैं कि इस डिज़ाइन के लिए हमें चाहिए तेरह फंदे। तेरह फंदे तेरह फंदे हम लेंगे अपने प्रोजेक्ट में, किसी में भी, बच्चों में, जेंट्स में, लेडीज़ में, ब्लैंकेट बनाइए, शॉल बनाइए, मफलर बनाइए, जिसमें भी। तो तेरह के मल्टीपल में हमें फंदे लेने हैं और हमें पाँच फंदा, फाइव स्टिच हमें एक्स्ट्रा लेने हैं। जो ये लास्ट में आपको दिख रहा है ये हमारे एक्स्ट्रा फंदे हैं, जिससे हमारी डिज़ाइन पूरी सेट हो जाएगी। और यहाँ से ये केबल और ये डिज़ाइन, ये जो है इतना पार्ट हमारा ये डिज़ाइन का तेरह फंदों की ये डिज़ाइन बनती जाएगी, तो उसी को मल्टीपल में लेकर आप इसे बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे तेरह फंदे लिए और पाँच फंदे मैंने एक्स्ट्रा वाले लिए, तो मैंने बस छोटा सा एक पार्ट आपको यहाँ पर दिखाया है। उसके बाद आप आठ सिलाइयाँ रिपीट करेंगी तो हमारी ये केबल ऐसे बनती हुई जाएगी। आठ आठ सिलाइयाँ हमें बनानी है। बिल्कुल सिंपल वे है। सबसे पहले देखिए जो पहली सिलाई है, जो उल्टी सिलाई तो सारी उल्टी बुनी जाएगी, जितनी सारी उल्टी सिलाइयाँ हैं उसे हम उल्टा बनाएंगे। तो अब हम शुरू करते हैं डिज़ाइन। सबसे पहले देखिए हमें क्या करना है। तो मैं तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फंदा होता है मैं यहाँ पे नहीं लेती हूँ, मैं यहाँ पे डिज़ाइन पूरी बना रही हूँ। तो अगर आप एक्स्ट्रा फंदा रखना चाहें तो आप रख सकती हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। जो हमारी डिज़ाइन है, पांच फंदे नॉर्मल उल्टे बनाएंगे, चार और ये पाँच। देखिए चार फंदे उल्टे बन गए। उसके बाद हम ऊन पीछे करेंगे और आठ फंदे जो केबल के हैं उन्हें सीधा बनाएंगे। नॉर्मल सीधा जैसे हमें बनाना है, जैसे हम सीधा और उल्टा बनाते हैं बस वैसे ही। तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। तो देखिए ये हमारी डिज़ाइन यहाँ पर, ये इतनी डिज़ाइन के ये फंदे हो गए। अब ये एक्स्ट्रा फंदे हैं।
तो देखिए यहाँ पर ये ये हमारे डिज़ाइन के फंदे हो गए। ये जो हमारे एक्स्ट्रा फंदे, इसे भी हम उल्टा बुनेंगे। तो इसमें डिज़ाइन यही है कि हमें पाँच फंदे उल्टे बुनने हैं और आठ फंदे सीधे बुनने हैं। बस इसी तरीके से हमें तीन सिलाइयाँ लगातार ऐसे ही बनानी है और उल्टी साइड से हम नॉर्मल उल्टा बुनेंगे। तो देखिए हम सिलाई को पलट लेते हैं, उल्टी साइड पर हम आ गए हैं। अब उल्टी साइड में हमें देखिए ऐसे नॉर्मल उल्टा बनाना है, इस तरीके से। इस तरीके से बनाते हुए हम पूरी सिलाई अपनी कंप्लीट करेंगे। तो ये मैं आपको बता दूँ कि पहली सिलाई और तीसरी सिलाई और छठी सिलाई हमें नॉर्मल, जैसे मैंने अभी पहली सिलाई आपको बताई है, पहली सिलाई की तरह तीसरी और हमें उसकी पांचवी सिलाई ऐसे ही बनानी है। और जब हम सातवीं सिलाई पर आएंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि हमें फिर कैसे फंदे ट्विस्ट करने हैं। तो देखिए यहाँ पे उल्टी सिलाइयाँ पूरी उल्टी बुनी जाएगी और सीधी तरफ से हमें जो है सीधा और उल्टा बनाना है। पांच उल्टे फंदे और आठ जो है हमें सीधे बनाने हैं। तो मैं छः सिलाइयाँ कंप्लीट कर कर फिर आपको जब हम सातवीं सिलाई पर आएंगे तो फिर हम आपको यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हमें ट्विस्ट करने हैं फंदे। तो देखिए यहाँ पे ये मैंने जो है चार सिलाइयाँ, सॉरी ये छः सिलाइयाँ यहाँ पर बना ली है। तो यहाँ पे देखिए ये तीन लाइनें, ये हमारी एक दो तीन ये बन गई है। अब सातवीं और आठवीं सिलाई बची है। तो यहाँ पे देखिए अब हमें ये सातवीं सिलाई में यहाँ पे हमें अब ट्विस्ट करना है फंदों को, जो केबल के फंदे हैं। तो सबसे पहले तो हम पांच फंदे उल्टे बना लेते हैं। डिज़ाइन के फंदे जो हैं चार और पाँच। तो अब देखिए यहाँ से हमें आठ फंदों को चार चार है इसे ट्विस्ट करना है। तो सबसे पहले देखिए जो चार फंदे हैं, जो शुरू के फंदे हैं उन्हें हम उतार लेंगे और जो पीछे वाले चार हैं उन्हें हम सिलाई पे धीरे धीरे से ले लेंगे। अगर आपको ऐसे दिक्कत हो तो आप केबल नीडल का यूज़ कर सकती हैं। मैं आपको ऐसे ही कर कर दिखा रही हूँ और आप केबल नीडल से बनाइएगा तो आपको आसानी से फंदे आपके सिलाइयों पर चढ़ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो देखिए ये मैंने चार फंदे इस पे ले लिए और चार फंदे पीछे ले लिए। अब जो पीछे वाला जो फंदा है उसे हमें इस सिलाई पर चढ़ाना है। तो ये देखिए हमें कैसे करना है, धीरे धीरे से हम करेंगे, बहुत आराम से, जल्दी जल्दी नहीं करना है कि कोई भी फंदे हमारे गिर जाएं और पता ना चले, इस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे ये पूरे आठ फंदे आ गए। अब बिल्कुल आसानी से देखिए ये फंदे हमारे आ गए। अब हमें इन्हें सीधा बना लेना है। सिर्फ हमें सातवीं सिलाई में ट्विस्ट करना है फंदों को। सॉरी, यहाँ पे ये ऊन पीछे हम करेंगे तब उसके बाद हम इसको सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, ये चार, पाँच, छ, सात और ये आठ। तो ये केबल के फंदे हमारे बन गए। अब हमें देखिए क्या करना है, ऊन आगे करना है और इसको उल्टा बनाना है। तो अब देखिए यहाँ पर अब ये हमारी लास्ट डिज़ाइन की आठवीं सिलाई आ गई, तो इसे हम अब उल्टा बना लेते हैं, फिर मैं आपको पूरी डिज़ाइन दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी ये केबल बन गई है। तो आठ सिलाइयाँ यहाँ से लेकर यहाँ तक ये मैंने आपको बनाकर दिखा दी। अब फिर से हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे पहली सिलाई से। तो यहाँ पे इस तरीके से हमारी ये केबल बनती जाएगी और जब ज़्यादा फंदों की हम केबल बनाते हैं तो कुछ इस तरीके से उभरी उभरी सी केबल दिखती है। और अगर आप ज़्यादा गैप देना चाहें तो जैसे मैंने आठ सिलाइयों पे की बनाई है, आप दस सिलाइयों पे बना सकते हैं, आप बारह सिलाइयों पे बनाइए तो थोड़ा थोड़ा इसमें गैप आ जाएगा। और अगर बिल्कुल ऐसे आप बनाना चाहते हैं तो आठ आठ सिलाइयों पे ऐसे आपका सेम बनेगा। तो अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली से। और अगर ज़रा भी वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप मेरे वीडियोस को लाइक भी किया करिए। Thank you, शुक्रिया।